नमस्ते चिल्ड्रन, आज हम श्री बचेंद्री पाल से रचित एवरेस्ट मेरी शिखर यात्रा नामक पाठ सीखेंगे। बचेंद्री ने एवरेस्ट विजय की अपनी रोमांचक पर्वतारोहण यात्रा का संपूर्ण विवरण स्वयं ही कलमबंद किया है। प्रस्तुत अंश उसी विवरण में से लिया गया है। यह लोमहर्षक अंश बचेंद्री के उस अंतिम पड़ाव से शिखर तक पहुंचकर तिरंगा लहराने के पल पल का ब्यौरा बयान करता है। इसे पढ़ते हुए ऐसा लगता है मानो पाठक भी उनके कदम से कदम मिलाता हुआ सभी खतरों को खुद झेलता हुआ एवरेस्ट के शिखर पर जा रहा हो। ओके, देखिए एवरेस्ट मेरी शिखर यात्रा। एवरेस्ट अभियान दल सात मार्च को दिल्ली से काठमांडू के लिए हवाई जहाज से चल दिया। एक मजबूत अग्रिम दल बहुत पहले ही चला गया था, जिससे कि वो हमारे बेस कैंप पहुंचने से पहले दुर्गम हिमपात के रास्ते को साफ कर सके। एवरेस्ट अभियान दल, अभियान दल मीन्स अभियान यात्रा, यात्रा का दल ग्रुप। सात मार्च को दिल्ली से काठमांडू के लिए हवाई जहाज से चल दिया। हवाई जहाज क्या है बच्चों? हवाई जहाज एरोप्लेन, एरोप्लेन में ही चल दिया। कहाँ से? दिल्ली से काठमांडू के लिए। ओके, एक मजबूत अग्रिम दल, मजबूत अग्रिम दल, एक स्ट्रॉन्ग ग्रुप, हाँ, आगे का एक स्ट्रॉन्ग ग्रुप पहले ही चला गया था। क्यों चला गया? क्योंकि हम, हम वहाँ, that means ये नई ग्रुप वहाँ पहुँचने के पहले, बेस कैंप पहुँचने से पहले दुर्गम हिमपात के रास्ते को साफ कर सके। जो ग्रुप पहले गया था, हमने कहा एक मजबूत अग्रिम दल, एक स्ट्रॉन्ग ग्रुप, ओके, वो तो पहले चला गया। क्यों चला गया? ये, आ, ये मीन्स ये न्यू ग्रुप के लोग वहाँ बेस कैंप पहुँचने के पहले, हाँ, बेस कैंप पहुँचने के पहले इनके राह, जिन राहों से ये जाते हैं वो राह क्लियर करना है, साफ करना है।
राहों में क्या था? हिमपात होने की संभावना है तो वो हिम क्लियर करना है। ओके, हिम माने आइस, हिमपात माने क्या है बच्चों? Ice falling, snow falling. Namche Bazaar Sherpa land का एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण नगरीय क्षेत्र है। अधिकांश शेरपा इसी स्थान तथा यहीं के आसपास के गांवों के होते हैं। यह नमचे बाजार ही था जहां से मैंने सर्वप्रथम एवरेस्ट को निहारा, जो नेपालियों में सागरमाथा के नाम से प्रसिद्ध है। मुझे यह नाम अच्छा लगा। और एक बात भी लेखिका कहता है, वो क्या है देखिए, नमचे बाजार शेरपा लैंड का एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण नगरीय क्षेत्र है। नगरीय क्षेत्र का नाम क्या है बच्चों? नमचे बाजार। वो तो शेरपा लैंड में है और अधिकांश शेरपा इसी स्थान तथा यहीं के आसपास के गांवों के होते हैं। अधिकांश शेरपा कहाँ के दे? नमचे बाजार का या इसके आसपास के, आसपास के मीन्स पास, सेम गांव के होते हैं। यह नमचे बाजार ही था जहां से मैंने सर्वप्रथम एवरेस्ट को निहारा। ये नमचे बाजार से ही लेखिका ने पहले पहल एवरेस्ट को निहारा। क्या है बच्चों निहारा का मीनिंग? एक्चुअली देखना है, लेकिन उसमें भी एक स्पेशलिटी है, वो कौन सी है? सुंदरता का आनंद लेते हुए देखना, वही है निहारना। ओके, जितना सौंदर्य है वो चीज को, जिस चीज को हम देखता है उसको जितना सौंदर्य है उसका आनंद लेते हुए देखना, वही है निहारना। और जो नेपालियों में सागर माथा के नाम से प्रसिद्ध है, मुझे यह नाम अच्छा लगा। देखिए, यह नमचे बाजार ही था जहाँ से मैंने सर्वप्रथम एवरेस्ट को निहारा, जो नेपालियों में सागर माथा के नाम से प्रसिद्ध है। ये नमचे बाजार सागर माथा के नाम से प्रसिद्ध है नेपालियों में। वे तो ये नमचे बाजार को सागर माथा नाम से बुलाता है। मुझे यह नाम अच्छा लगा। लेखिका कहती है उससे भी यह नाम, कौन से नाम, सागर माथा नाम अच्छा लगा। एवरेस्ट की तरफ गौर से देखते हुए मैंने एक भारी बर्फ का बड़ा फूल देखा, जो पर्वत शिखर पर लहराता एक ध्वज सा लग रहा था। मुझे बताया गया कि यह दृश्य शिखर की ऊपरी सतह के आसपास।
150 किलोमीटर अथवा इससे भी अधिक की गति से हवा चलने के कारण बनता था, क्योंकि तेज हवा से सूखा बर्फ पर्वत पर उठता रहता था। बर्फ का यह ध्वज 10 किलोमीटर या इससे भी लंबा हो सकता था। शिखर पर जाने वाले प्रत्येक व्यक्ति को दक्षिण पूर्वी पहाड़ी पर इन तूफानों को झेलना पड़ता था, विशेषकर खराब मौसम में। ये मुझे डराने के लिए काफ़ी था। फिर भी मैं एवरेस्ट के प्रति विचित्र रूप से आकर्षित थी और इसकी कठिनतम चुनौतियों का सामना करना चाहती थी। कोई टफ वर्ड है तो देखिए, झेलना मीन्स सहन करना, सहना, और चुनौती मीन्स चैलेंज। देखिए, एवरेस्ट की तरफ गैर से देखते हुए मैंने एक भारी बर्फ का बड़ा फूल देखा जो पर्वत शिखर पर लहराता एक ध्वज सा लग रहा था। जब लेखिका ने ये नमचे बाजार में रहकर एवरेस्ट को देखा, तब क्या देखा? एक भारी बर्फ का बड़ा फूल देखा, दैट मीन्स प्लूम। वो देखने से कैसे लगा है? लहराता एक ध्वज सा, लहरे हुए एक ध्वज के समान लग रहा था। मुझे बताया गया कि यह दृश्य शिखर की ऊपरी सतह के आसपास 150 किलोमीटर अथवा इससे भी अधिक की गति से हवा चलने के कारण बनता था, क्योंकि तेज हवा से सूखा बर्फ पर्वत पर उड़ता रहता था। तब किसी ने लेखिका से कहा, ये तो तेज हवा के कारण आइस आ, क्या कर रहा है उधर उड़ता रहने के कारण ऐसा लगा है। कैसा लगा है? लहराता ध्वज के समान। वो और एक बात भी कहता है, दृश्य शिखर की ऊपरी सतह के आसपास 150 किलोमीटर या उसके अधिक गति से, अधिक गति से हवा चलने के कारण होता है। बर्फ का यह ध्वज 10 किलोमीटर या इससे भी लंबा हो सकता है। शिखर पर जाने वाले प्रत्येक व्यक्ति को, हर एक व्यक्ति को दक्षिण पूर्वी पहाड़ी पर इन तूफानों को झेलना पड़ता था। क्यों? इसी तरह के तूफानों को, किसी तरह के, किसी तरह के 150 किलोमीटर गति से, स्पीड से होने वाली ये हवाओं को झेलना पड़ता था या सहन, सहन करना था, विशेषकर खराब मौसम में। खराब मौसम माने क्या है? बैड क्लाइमेट। ये मुझे डराने के लिए काफ़ी था, लेखिका को डराई। फिर भी मैं एवरेस्ट के प्रति विचित्र रूप से आकर्षित थी और इसकी कठिनतम चुनौतियों का सामना करना चाहती थी। लेकिन ये एवरेस्ट पर चढ़ना लेखिका के लिए एक चुनौती था, एक चैलेंज था, तो हर एक खतरे को सामना करने को वो तैयार था।
जब हम 26 मार्च को पेरिस पहुँचे, हमें हिमस्खलन के कारण हुई एक शेरपा कुली की मृत्यु का दुखद समाचार मिला। खुम्बू हिमपात पर जाने वाले अभियान दल के रास्ते के बाईं तरफ सीधी पहाड़ी के धसकने से लोत्से की ओर से एक बहुत बड़ी बर्फ की चट्टान बर्फ की चट्टान नीचे खिसक आई थी। सोलह शेरपा कुलियों के दल में से एक की मृत्यु हो गई और चार घायल हो गए थे। एक दुर्घटना के बारे में कहती है लेखिका, क्या कहती है, वे तो छब्बीस मार्च को पेरिस पहुंचते समय एक हिमस्खलन हुई। हिमस्खलन मीन्स बर्फ का घिसकना, आइस फॉलिंग। तो क्या हुआ, एक शेरपा कोली की मृत्यु हुई और खुम्बू हिमपात पर जाने वाले अभियान दल के रास्ते बाईं तरफ से सीधी पहाड़ी के दसकने से, और खुम्बू हिमपात पर जाने वाले वो ग्रुप, एक ग्रुप खुम्बू हिमपात पर जाने वाले थे, उनके रास्ते पर क्या हुआ, बाईं तरफ से लेफ्ट साइड से ये आइस दसकने के कारण, नीचे बैठ जाने के कारण क्या हुआ, लोत्से की ओर से एक बहुत बर, बड़ी बर्फ की चट्टान नीचे घिसक आई थी। वो भी घिसक हुआ। घिसकना मीन्स क्या है बच्चों, फिसलना, मूव अवे। सोलह शेरपा कुलियों के दल में से एक की मृत्यु हो गई और चार घायल हो गए थे। घायल हो गए माने वुंडेड। इस समाचार के कारण अभियान दल के सदस्यों के चेहरों पर छाए अवसाद को अवसाद को देखकर हमारे नेता कर्नल खुल्लर ने स्पष्ट किया कि एवरेस्ट जैसे महान अभियान में खतरों को और कभी-कभी तो मृत्यु भी आदमी को सहज भाव से स्वीकार करनी चाहिए। बच्चों, ये एक क्वेश्चन का आंसर भी है। ओके, कर्नल खुल्लर का ये कथन देखिए क्या कहा है उन्होंने। इस समाचार के कारण अभियान दल के सदस्यों के चेहरों पर छाया अवसाद को, अवसाद माने दुख को देखकर हमारे नेता कर्नल खुल्लर ने स्पष्ट किया कि, ये एक बड़ा सा सेंटेंस है, देखिए फुल स्टॉप तो इधर है। एवरेस्ट जैसे महान अभियान में खतरों को और कभी-कभी तो मृत्यु भी आदमी को सहज भाव से स्वीकार करनी चाहिए। एक खतरा हुई है ना, वो खतरे में एक की मृत्यु हुई और चार घायल हो गए थे। ये सुनकर सबको दुख आया। तो नेता ने क्या कहा, इनके नेता कर्नल खुल्लर ने कहा, क्या कहा, एवरेस्ट जैसे महान अभियान में, वो एक महान यात्रा है, उसमें खतरों को सामना करना पड़ा और कभी-कभी तो मृत्यु भी आदमी को सहज भाव से स्वीकार करनी चाहिए।
और उपनेता प्रेमचंद जो अग्रिम दल का नेतृत्व कर रहे थे 26 मार्च को पेरिस लौट आए। उन्होंने हमारी पहली बड़ी बाधा खुम्बू हिमपात की स्थिति से हमें अवगत कराया। उन्होंने कहा कि उनके दल ने कैंप एक जो हिमपात के ठीक ऊपर है वहां तक का रास्ता साफ कर दिया है। उन्होंने यह भी बताया कि पुल बनाकर, रस्सियां बांधकर तथा झंडियों से रास्ता चित्रित कर सभी बड़ी कठिनाइयों का जायजा ले लिया गया है। उन्होंने इस पर भी ध्यान दिलाया कि ग्लेशियर बर्फ की नदी है और बर्फ का गिरना अभी जारी है। हिमपात में अनियमित और अनिश्चित बदलाव के कारण अभी तक के किए गए सभी काम व्यर्थ हो सकते हैं और हमें रास्ता खोलने का काम दोबारा करना पड़ सकता है। क्या कहा इनके उपनेता प्रेमचंद ने? इन्होंने अग्रिम दल का नेतृत्व कर रहे थे। हमने फर्स्ट पैराग्राफ में पढ़ा था, एक अग्रिम दल आगे गया था, क्यों गया? पीछे आने वालों के रास्ता क्लियर करने के लिए। उनका नेता थे प्रेमचंद। उन्होंने कहा, क्या कहा उन्होंने? उन्होंने 26 मार्च को पेरिस लौटाया। और क्या कहा उन्होंने? खुम्बू हिमपात की स्थिति से इन, इन्होंने इनसे बातें किया। कौन कौन सी बातें किया था? उनके दल ने कैंप एक जो हिमपात के ठीक ऊपर है, इन्होंने ते कैंप बनाकर जाते थे। Camp one, camp two, camp तीन, इसी तरह कैंप बनाकर हर एक कैंप में आराम करते करते जा रहे थे। तो उसने कहा है कैंप वन कहाँ दे? खुम्बू हिमपात के ठीक ऊपर है और वहाँ तक का रास्ता अब क्लियर है, क्लियर कर दिया है। और और एक बात भी बताया उन्होंने, पुल बनाकर। कैसे पुल बनाया? रस्सियां बांधकर, रस्सियों से और झंडियों से रास्ता चित्रित कर, रस्सियों से पुल बनाया और झंडियों से, झंडी मीन्स फ्लैग्स, छोटी छोटी फ्लैग्स, उन उनसे रास्ता चित्रित किया। ओके, रास्ता चित्रित करना मान से माने हर एक रास्ते पे इसी तरह इधर से जाना है, ये रास्ता क्लियर है और इसी तरह करना वही है झंडियों से रास्ता चित्रित करना। और सभी बड़ी कठिनाइयों का जायजा ले लिया गया है। जायजा दैट मीन्स रिव्यू है ना। और उन्होंने दैट मीन्स वहाँ क्या क्या है, क्या क्या होने की संभावना है, इन सब के बारे में इन्होंने अवगत कराया। और उन्होंने इस पर भी ध्यान दिलाया कि ग्लेशियर बर्फ की नदी है। ग्लेशियर क्या है वो भी बताया, वो बर्फ नदी है, आइस रिवर है।
स्नो बहते हैं ये ग्लेशियर से और बर्फ़ का गिरना भी जारी, अभी भी आइस फॉलिंग हो रहा है। हिमपात में अनियमित और अनिश्चित बदलाव के कारण अभी तक के किए गए सभी क्या काम व्यर्थ हो सकते हैं। दैट मीन्स इन्होंने रास्ता क्लियर किया था, लेकिन फिर भी ये आइस फॉलिंग के कारण वो रास्ता फिर भी आइस से भर गया, तो वो काम दोबारा करना पड़ सकता है। ओके, बेस कैंप में पहुंचने से पहले हमें एक और मृत्यु की खबर मिली। जलवायु अनुकूल न होने के कारण एक रसोई सहायक की मृत्यु हो गई थी। निश्चित रूप से हम आशाजनक स्थिति में नहीं चल रहे थे। और बेस कैंप के बारे में कहा और वहाँ पहुँचने के पहले और एक दुर्घटना की खबर भी मिली। क्या हुआ? वातावरण की स्थिति अनुकूल नहीं होने के कारण, क्लाइमेट अनुकूल नहीं होने के कारण एक किचन में एक सहायक था, उसकी मृत्यु हो गई थी। तो ये सब सुनकर इनके मन फिर भी क्या हुआ? अवसाद से भर गया। एवरेस्ट शिखर को मैंने पहले दो बार देखा था, लेकिन एक दूरी से। बेस कैंप पहुंचने पर दूसरे दिन मैंने एवरेस्ट पर्वत तथा इनकी अन्य इसकी अन्य श्रेणियों को देखा। मैं भौचकी होकर गड़ी रह गई और एवरेस्ट लोत्से और नुत्से की ऊंचाइयों से गिरी बर्फीली टेढ़ी मेढ़ी नदी को निहारती रही। क्या है बच्चों, भौचकी होकर हैरान होना, ओके, वंडर स्ट्रक। क्यों क्यों लेखिका को ऐसा हैरान हुआ? आ? एवरेस्ट लोत्से और नुत्से की ऊंचाइयों से गिरी बर्फीली टेढ़ी मेढ़ी नदी को देखकर, ओके, क्योंकि इतना बड़ा था उनकी श्रेणियां, एवरेस्ट की श्रेणियां, ग्रुप्स। टेढ़ी मेढ़ी मीन्स ट्विस्टेड। और हिमपात अपने आप में एक तरह से बर्फ के खंडों का अव्यवस्थित ढंग से गिरना ही था। हमें बताया गया कि ग्लेशियर के बहने से अक्सर बर्फ से बर्फ में हलचल हो जाती थी, जिससे बड़ी बड़ी बर्फ की चट्टानें तत्काल गिर जाया करती थी और अन्य कारणों से भी अचानक प्राय खतरनाक स्थिति धारण कर लेती थी। और हिमपात क्या है वो कहता हिम हिमपात क्या है, ये बर्फ टुकड़े टुकड़े होकर गिरना, वही है हिमपात। और हमें बताया गया कि ग्लेशियर के बहने से, ग्लेशियर क्या है बच्चों, बर्फ की नदी है ना, और उसके बहने से अक्सर बर्फ में हलचल हो जाती है। ये ग्लेशियर के बहने से हलचल हलचल होता है, तब क्या होता है, बड़ी बड़ी बर्फ की चट्टानें, क्लिफ्स, बर्फ की चट्टानें, आइस क्लिफ्स को क्या होता है, वे गिर जाता है नीचे से, ये ग्लेशियर के बहने के कारण, ये आइस चट्टानों के नीचे से आ, ये हिम के बहने के कारण उनमें हलचल होता है, मूव्स होता है, मूवमेंट होता है और क्या हुआ है, वे तो नीचे गिर जाते हैं। और सीधे धरातल पर दरार पड़ने का विचार और इस दरार का गहरे चौड़े हिम विदर, विदर में बदले, बदल जाने का मात्र ख्याल ही बहुत डरावना था। इससे भी ज़्यादा भयानक इस बात की जानकारी थी कि हमारे संपूर्ण प्रवास के दौरान हिमपात लगभग एक दर्जन आरोहियों और कूलियों को प्रतिदिन छूता रहेगा। क्या कहा कि इसी तरह हिमपात होने के कारण धरातल पर दरार होती है, दरार ब्रेक, और आ, तो ये यात्रियों को और एक डर भी है। कौन से डर है? ये दरार में पड़ने का डर भी है, है ना। और इस दरार का गहरा डीपनेस चौड़े हिम विदर में बदल जाने का मात्र ख्याल ही बहुत डरावना था। ये हिम विदर मीन्स सेम दरार ब्रेक, बर्फ के गड्ढे, उसमें आ, गिर जाने का डर सबको है। इससे भी ज़्यादा भयानक इस बात की जानकारी थी कि हमारे संपूर्ण प्रवास के दौरान हिमपात लगभग एक दर्जन आरोहियों और कूलियों को प्रतिदिन छूता रहे। इसी तरह के ये हिमपात या ये हिम विदर, ये दरार, ये ब्रेक कितने लोगों का जान लेता है बच्चों। ये दौरान में दर्जन, दर्जन मीन्स डसन, एक डसन, एक डसन यात्रियों को और कूलियों को, राइडर्स को और यात्रियों को प्रतिदिन, कूलियों को प्रतिदिन आ, क्या करता है, छूता रहेगा। दैट मीन्स वे तो मर जाते हैं। दूसरे दिन नए आने वाले अपने अधिकांश सामान को हम हिमपात के आधे रास्ते तक ले गए। डॉक्टर मीनू मेहता ने हमें अल्यूमिनियम की सीढ़ियों से अस्थायी पुलों का बनाना, लट्ठों और रस्सियों का उपयोग, बर्फ की आड़ी तिरछी दीवारों पर रस्सियों को बांधना और हमारे अग्रिम दल के अभियांत्रिकी कार्यों के बारे में हमें विस्तृत जानकारी दी। और दूसरे दिन क्या हुआ है तो पहले दिन तो ऐसी दुर्घटनाओं के खबर से सब दुखी थे और दूसरे दिन एक हिमपात के आधे रास्ते तक ले गए। और डॉक्टर मीनू मेहता हमें एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम से कैसे सीढ़ियाँ बनाते हैं, सीढ़ियाँ मीन स्टेप्स, एल्यूमिनियम की सीढ़ियों से अस्थायी पुलों का बनाना, लट्टों और रस्सियों का, लट्टों मीन्स लकड़ी के टुकड़े, उन उनसे लकड़ी लकड़ी और लकड़ियों के टुकड़े और रस्सियों से आ, कैसे चढ़ना और बर्फ की आड़ी तिरछी दीवारों पर रस्सियों को बांधना, आड़ी तिरछी माने स्टैगर्ड।
ऐसी दीवारों पर रस्सियों को कैसे बांधना है और मेन ग्रुप के अभियांत्रिकी कार्यों के बारे में क्या है, अभियांत्रिकी कार्यों के टेक्निकल थिंग्स, उसके बारे में भी इन्हें विस्तृत जानकारी दी। तीसरा दिन हिमपात से कैंप एक तक सामान ढोकर चढ़ाई का अभ्यास करने के लिए निश्चित था। रीता गोम्बू तथा मैं साथ साथ चढ़ रहे थे। हमारे पास एक वॉकी टॉकी था जिससे हम अपने हर कदम की जानकारी बेस कैंप पर दे रहे थे। कर्नल खुल्लर उस समय खुश हुए जब हमने उन्हें अपने पहुंचने की सूचना दी, क्योंकि कैंप पर कैंप एक पर पहुंचने वाली केवल हम दो ही महिलाएं थी। और सुनिए, एक दिन पहला दिन अच्छा नहीं था, दूसरा दिन ठीक है, और तीसरे दिन में क्या हुआ, कैंप एक तक पहले कैंप पर सामान ढोकर चढ़ाई करने का निश्चय किया। लेखिका के साथ कौन था? रीता गोम्बू था। वे साथ साथ चढ़ रहे थे। उनके पास वॉकी टॉकी था। आ, उनके ज़रिए उन्होंने हर कदम की जानकारी बेस कैंप तक पहुंचते थे। और आ, ये सब सुनकर कर्नल खुल्लर को बहुत खुश हुआ। क्यों हुआ? क्योंकि कैंप एक पर पहुंचने वाली महिला केवल हम दो महिला ही थे। That means लेखिका और रीता गोम्बू ही था, ये दो दो ही महिलाएं। और अंगदोरजी, लोपसांग और गगन बिस्सा अंततः साउथ कोल पहुंच गए। और कितना है बच्चों, इसको हम क्या कहते हैं? उनतीस, उनतीस अप्रैल को ये कितना है? आ बताइए, सात हजार नौ सौ मीटर पर उन्होंने कैंप चार लगाया। ये संतोषजनक प्रगति। देखो नंबर सीखना है, है ना, सौ तक सीखना है नंबर्स। सुनिए, और क्या बात है, अंगदोरजी, लोपसांग और गगन बिस्सा साउथ कोल तक पहुंच गए। और उनतीस अप्रैल को इन्होंने क्या किया, सात हजार नौ सौ मीटर तक कैंप चार लगाया ऊपर। ये संतोषजनक प्रगति थी, ये भी एक प्रगति थी। जब अप्रैल में मैं बेस कैंप में थी, तेनसिंह अपनी सबसे छोटी सुपुत्री ढेकी के साथ हमारे पास आए थे। उन्होंने इस बात पर विशेष महत्व दिया कि दल के प्रत्येक सदस्य और प्रत्येक शेरपा कुली से बातचीत की जाए। जब मेरी बारी आई, मैंने अपना परिचय ये कहकर दिया कि मैं बिल्कुल ही नौसिखिया हूँ और एवरेस्ट मेरा पहला अभियान है। तेनसिंह हंसे और मुझसे कहा कि एवरेस्ट उनके लिए भी पहला अभियान है, लेकिन यह भी स्पष्ट किया कि शिखर पर पहुंचने से पहले उन्हें सात बार एवरेस्ट पर जाना पड़ा था।
फिर अपना हाथ मेरे कंधे पर रखते हुए उन्होंने कहा, तुम एक पक्की पर्वतीय लड़की लगती हो, तुम्हें तो शिखर पर पहले ही प्रयास में पहुंच जाना चाहिए। और अप्रैल में लेखिका बेस कैंप में थी, तब वहाँ आया टेंसिंग। टेंसिंग के बारे में हमने सुना था, है ना। ओके, उसने अपने सुपुत्री ढेकी के साथ इनके पास आए थे। उन्होंने इस बात पर विशेष महत्व दिया कि दल के प्रत्येक सदस्य, वो ग्रुप में कितने आदमी थे, हर एक के पास जाकर बातचीत किया, हाँ, क्योंकि हर एक को मोटिवेट करने के लिए। ओके, जब मेरी बारी आई और लेखिका से भी आ, बातें करने के लिए आते थे, लेखिका ने क्या कहा? लेखिका ने कहा, मैं बिल्कुल ही नौसिखिया हूँ, नौसिखिया, नया सीखने वाला, दैट मीन्स एक्सपीरियंस के बिना, अनुभवहीन, और एवरेस्ट मेरा पहला अभियान है। टेंसिंग हंसे। ये सुनकर टेंसिंग ने हंसे और मुझसे कहा कि एवरेस्ट उनके लिए भी पहला अभियान है। हर एक को हर एक बार एवरेस्ट की अभियान पहला जैसे लगा है। लेकिन यह भी स्पष्ट किया कि शिखर पर पहुंचने से पहले उन्हें सात बार एवरेस्ट पर जाना पड़ा था। शिखर पर, उस चोटी तक, एवरेस्ट की चोटी तक पहुंचने के पहले कितनी बार चढ़ा उन्होंने? सात बार एवरेस्ट पर जाना पड़ा था। फिर अपना हाथ मेरे कंधे पर रखते हुए, कंधे मीन्स शोल्डर, कंधे पर रखते हुए उन्होंने कहा, तुम एक पक्की पर्वतीय लड़की लगती हो। यह भी एक क्वेश्चन का आंसर है। हम्म? टेंसिंग ने लेखिका को देखकर क्या कहा? क्या कहा? तुम एक पक्की पर्वतीय लड़की लगती हो, तुम्हें तो शिखर पर पहले ही प्रयास में पहुंच जाना चाहिए। क्या कहा टेंसिंग ने? तुम्हें तो शिखर पर पहले ही प्रयास में, पहली बार ही पहुंच जाना चाहिए। ओके, पाठ अच्छी तरह पढ़ना है बच्चों, और कोई एक्सप्लेनेशन चाहिए तो वो लाइव क्लास में मैं दे दूंगी। Okay, thank you.